अबी तक हमने दो अक्षरों के साथ आग की मात्रा लगा कर पढ़ना सीखा आज हम तीन और चार अक्षरों के साथ आग की मात्रा लगा कर पढ़ना सीखेंगे इससे पहले हम लिखना सीखेंगे ऐसे लिखते हैं कोई भी शब्द बीच की तीन लाइनों में लिखा जाता है उपर की और नीचे की रेड लाइन को टच नहीं करते कोई भी शब्द इससे बाहर नहीं निकलना चाहिए और मात्रा भी बाहर नहीं आनी चाहिए अब हम तीन और चार अक्षर के साथ आकी मात्रा लगाना सीखेंगे जैसे ब को आकी मात्रा लगाई बादल क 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 ग न कव की मतरा न ह्र ओनार क म ल क क आम 裂 कंमाला ग म ल क का माला caused गामला सर ल क क क आमाला थर लादा गर में पाई जाने वाली वस्तु है जिनके चित्र नीचे दिये गए है उनके नाम लिखो झार्ण कित्वे 144 motivo कित्र नीचे बीचे बाई अच क्योंने बीचे कस पार शीत